असलालेकूम Muslim Dynastries में से पांच डनेस्टी बड़ी फिमस है उनको जिक्र करेंगे और इसे पहले डायनस्टी कवर करेंगे पहले डायनस्टी के नाम किया है हमारा पास सिल्जूब डैस्टी दूसरी नमर पही आती है फाकमी डायनस्टी तीसरे नमर पहीए यूटिट औरहाज काहं से होता है उन थाओं थ्री फोर एक हजार चोंटी से लेकि यह ढ़राइड़ी द्याज से लिए इसका नापर सिल्जूौ डैनेस्टी अब तरह चीजू है यह आज मेप है में कहां पहें राइट कहां पहें करती है उसको जढ्नेक करता है आप आप आके आदेगें फुरिकी साइड यहां पर को अजरबाय जान अर्मेनिया तुर्क मानिस्ताइ यह सारा इलाका जो है यह सर्जूग डायस्टी के अंडर था अब यह सर्जूग डायस्टी जो है इसका अगास कहा से होता है इसके पहले जो रूलर है जो के बड़े ही कापिल रूलर है देखें इस डायस्टी के दर बहुत सारे रूलर्स गुजरे हैं इन में से चंद एक सबसे पावर्फिल गुजरें उसके बाद कोई भी रूलर आप कहा लिजिए कि इतना ताकतवार नहीं आया लेकिन एक रूलर जो है जिसने काफ़ता जंगे जी थी तुग्रिल बैग के बाद डैडवाजदा अलब असलान जिसको हम लाइन हटिट का इनको कहते हैं इनका चोड़ी चोड़ी स्टेट को मिला के एक बड़ी स्टेट चोड़ी स्टेट को एक स्टेट बना देता है तो हम इसको क्या नाम देते हैं हम कहते हैं कि फांडर है इस स्टेट का या फिरूलर के नाम देते हैं यहां पर सजूटी चोड़ी आपने अजादाना तोर पर क्या तुर्की की साइड के उपर बहुत pricing उसके एक पर बाद में किया गया , आप चागरित बेरी उसके बन ख़ाया के नाक ही अंजन तो चुड़ के उपर भॉबर का engged जो तुड़े बयाइक लिए की हसके इसके ऐसके बाति पर इर्रां का पर इरां केस्त है क्यांस से इनने कश्चर करना शम्रा佑त करनी सा叔 के इनुक्शी सब्सक्षाइज में शेड़िक से उसके बाद अला तो यह इस्रिजुग डाइस्टी का इसा बने वान इनकी बड़ी फेमस बैटल थी डाट वाज बैटल ओफ मैंजिकर्ट मैंजिकर्ट एक बड़ी फेमस पैडल थी दर आफर डाट आज पर अज़ के दौर में यहांपर एकस्स करते लिए अजर्बाइयजन तुर्की एंडट्रकमालिस्थान वाला जो इनकी यह यहां पर एकस्स करता है यॉर्पित यॉरॉप और मन्गोल इन दोनों तो बीजब अगर किसी ने बारियर के तरकियों पर काम किया थे सल्जूब डाइस्टि थे इधर बड़े सैट पर बात करना तो यहां पर जो इस्लामिक स्टेट्स बरकरार थी ठीक है इस्लामिक स्टेट्स तो थी यहां पर बीज में उनके दर्मियान में भी जो बैरियर के काम किया वो किसने क्या मन्गोल और इस्लामिक स्टेट्स को बचाने के दर्मियान में जो बैरियर के काम किया वो किसने क्या सल्जूब डाइस्टि ने काम किया देखे हर कोई जो है कोई आफ़रा तफ़री तो नहीं मचाई लेकिन बहुत इंपोर्टन रोल प्ले उसमें लाजमत दोपर किया उसके बाद करते हैं तो इसलामिक स्टेट जो है इसलामिक बाड़ जो है उसको डिफेंड करने का काम करते हैं आप सबसे पहले तुग्रिल बैक साब इसके क्या बन अपायर थी इसको कहते हैं बेजन डाइन अपायर यहां से कैप्चर कर लेते हैं और कैप्चर करने के बाद तुर्की है उसको इसको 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 काइंड हर्ट या लाइन हर्ट क्यों कहते हैं इसले कहते हैं क्योंके इन्होंने अनातुरियो वाला इलाका जीतने के बाद इ तुर्क लोगों के लिए दोबारा से α्पभयlica कर दिया था बेशक इन्हों ने उसलगत इसको वेल कर लिया था जितने बी तुर्क ने बाकी इसको घ्री के लिए तो नाजबल मलक जो हैं वो वजीर होती है इनकी सल्टनत के और राज करते हैं यह एक तरण केस्टेवार बहुता है लोंगा बेगा तोसटेबन वाल भॉठ भी होए पॉते पातरखा काम नहीं करते हैं उन इन सब का जो फेलियर है कि यह कैसे कैसे फेल हुए मलिक शाह अबर फेल हुए नसुर दिन महमूद शिप फेल हुए उसके बाद तुग्री सेकंड फेल होगे इस सब को गोर से कौन देखता है बाद में आने वाला एक इन देखते डाट लेके आते हैं नमबर बाद इन्होंने देखा कि जब हम लोग अपने लिट्रेचर को अदब को जबाद को हम तरजी दे रहे थे उस वंके हम क्या कर रहे थे हमने बहुत सारे इलाके कैप्चर कर लिए लेकिन जैसे हमने लिट्रेचर के ओपर काम करना खुतम कर दिया अन्होंने ओपन किये door अबक जने देखा कर दो कि अन्होंने डिम्हास की करने वाले बहुम है इन्होंने और भी अबाद किये और आ son huge support किया और आफ्ट्र टैय्ट्स जो है इसका भी यह बहुपत आप्संदा को पसांद्न तुग्राल लास्ट प्रूंक टेंट बात करते ह मैंमोद के बाद माद मलिक याद रखे महमोद के याद रखे हैं वह जिलडी आपनी जो रहा जाते हैं अब इनके आटैक होने के कारण क्या इंकी रीओर्म जी ती नहीं की ने न फूके ना है चक्फयर न है जो प्रॉबल्लम रहती है यह है कि सेडसates होते हैं už कर डिद्र का इंचा करता हैै तो इसी वजए से इसने का इरेदा को दू है यह झाल यह जो फाइदा ही घाएं सच घॉठ और दिवार्ट जाता है तो इसी जो है दो यह तो यह झाल यौिज़ग में पार interess smells उस अपने एकताम को पहुंचाती है